नमस्कार, स्वागत है आप सबों का। कैसे हैं आप सब? तो मैं आज Boondi की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो बहुत ही जितनी देखने में अच्छी लगती है ना, उतनी ही खाने में बहुत टेस्टी होती है। तो चलिए Boondi बनाते हैं। तो मैंने एक कप बेसन ले लिया है। हम एक कप के मेजरमेंट में बनाएँगे। हम इसकी पूरी जो मेजरमेंट है ना, मैं आपको बताते जाऊँगी। तो मैंने एक कप बेसन लिया और उसको छान लिया अच्छी तरह से। अब उस छने हुए बेसन में हम थोड़े से एक चुटकी हम नमक डाल देते हैं और उसको अच्छी तरह से बेसन में हम मिला देते हैं, क्योंकि इस नमक से जो है Boondi को एक अच्छा सा टेस्ट आएगा। और हम थोड़े थोड़े नॉर्मल जो रूम टेम्परेचर का जो नॉर्मल पानी हम पीते हैं ना, उससे हम इसका बैटर तैयार करेंगे। तो हम थोड़े थोड़े पानी डालेंगे, क्योंकि हमारा जो घोल हम बना रहे हैं ना, वो ना ही ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए, ना ही ज़्यादा पतला। तो मैं उसकी कंसिस्टेंसी आपको दिखाती हूँ। जब हम इसका घोल तैयार करेंगे, उसके बाद हम अपने चम्मच से या इस विस्क को जब हम ऊपर उठाएँगे ना, तो उससे बूंद बूंद गिरनी चाहिए। जैसे ड्रॉप ड्रॉप होकर गिरती है ना, वैसे बूंद बूंद गिरनी चाहिए। अब मैं उसमें थोड़े से या तो तेल डालिए या फिर घी डाल दीजिए। मैंने यहाँ पर घी यूज़ किया है। डाल करके उसको हम इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब देखिए कैसे गिर रही है ना। अब हमारा बैटर जो है Boondi के लिए तैयार है। तो अब हम एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल लेते हैं। आपको जितनी ज़रूरत है आप उतनी तेल ले लीजिए। अब मैंने इसमें फूड कलर जो हम खाने में लगा डालते हैं ना, जो कलर, उसको मैंने येलो कलर को इस बैटर में ऐड कर दिया है, ताकि हमारी Boondi पीली Boondi मैं बना सकूँ, पीले रंग की। तो अब देखिए पीले रंग की बूंदियाँ बन रही हैं। अब बहुत जल्दी Boondi तैयार हो जाती है, क्योंकि हम इसको मीडियम हीट में ही डालेंगे, बहुत ज़्यादा हाई हीट में नहीं डालेंगे, तलेंगे। अब हमारी पीले रंग की Boondi तैयार हो चुकी है। इसी तरह हम थोड़े से बैटर में लाल रंग को ऐड करते हैं और लाल रंग की बूंदियाँ बना लेते हैं। बहुत ही ईजी है, बहुत जल्दी मिनटों में तैयार हो जाती है। अब उसी तरह हम हरे रंग के भी बना लेते हैं, क्योंकि बच्चों को जब ये कलर देखते हैं ना, बच्चे के बड़ों को भी बहुत अच्छी लगती है। तो देखिए हरे रंग की बूंदियाँ भी तैयार हो चुकी है, बहुत जल्दी बन जाती है। अब हमने एक कप का मेजरमेंट मैंने कहा था ना, तो हम एक कप ही चीनी लेंगे, एक कप ही कप ही हम पानी भी लेंगे और इसको हम अच्छी तरह से इसकी चाशनी तैयार कर लेंगे। इसमें हम थोड़े से हमारे इलायची पाउडर, इलायची को कूट करके नहीं, मैंने दो इलायची को कूट करके डाल दिया है एक अच्छी सी खुशबू आने के लिए चाशनी में। अब इसको हम एक उबाल आने देंगे। अब जो उबल जाएगी ना तो हम थोड़ा देखेंगे, क्योंकि चाशनी थोड़ी चिपचिपी सी होनी चाहिए, तार बनने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ी सी चिपचिपी होनी चाहिए। जब चिपचिपी सी चाशनी बन जाएगी तब हम अपने चाशनी को, गैस को ऑफ़ कर देंगे और उसमें तीनों Boondi, लाल, हरी, पीली, तीनों को मिक्स करके हम उस चाशनी में डाल देंगे। क्योंकि चाशनी हमारी एक कप बेसन, एक कप चीनी, एक कप पानी की बनी है, तो वो पूरे Boondi जो है उसको सोख लेती है, उस चाशनी को पूरी तरह से वो सोख लेती है और फिर हमारी Boondi.
हमारी Boondi अब तैयार है। आशा है आप सबों को पसंद आएगी। सबों का धन्यवाद। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स में बताइए आप लोगों को कैसा लगा। Thank.